नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। आज बात करेंगे SPN9news में ज्योतिरादित्य सिंधिया के बारे में। उनके बारे में हमेशा मैं जिक्र करता हूं और आप जानते हैं कि जिस तरह से कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद जब वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए तो जिस मकसद से वो शामिल हुए थे, जिस नीयत से वो शामिल हुए थे, उस पर वो बखूबी निभा रहे हैं और उनका कद दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। ये वजह है कि आज केंद्रीय मंत्री भी हैं। लेकिन अब उन्होंने रोड शो करने की तैयारी की है, लेकिन उसके जवाब में कांग्रेस ने हमला बोला है, पलटवार किया है, निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अगर, अ, ज्योतिरादित्य सिंधिया अगर रोड शो करते हैं तो हम सड़कों पर उतरकर उनका विरोध करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या है, कांग्रेस आखिर ऐसा क्यों कहा उन्होंने, क्यों विरोध करेंगे उनका, उनका उतर कर। तो आइए अब आपको हम समझाते हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो रोड शो करने वाले हैं, तो कांग्रेस का मानना है कि जब हम लोग रोड शो करते हैं, क्योंकि कोरोना का काल चल रहा है, प्रोटोकॉल है, बहुत सारे निर्देश हैं सरकार के, राज्यों के अलग-अलग हैं, केंद्र के अलग हैं, तो इस बीच में कांग्रेस का ये मानना है कि जब वो रोड शो करते हैं या यात्राएं निकालते हैं तो सरकार उन पे कार्रवाई करती है, एफआईआर दर्ज तक कर देती है। लेकिन जब सरकार के ही कोई अगर नेता मंत्री अगर, अ, यात्रा निकालते हैं या रोड शो करते हैं तो उन पे कार्रवाई नहीं होती है। इसी की वजह से कांग्रेस गुस्सा कर उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया अगर रोड शो करते हैं, अगर उसमें भीड़ होती है तो रोड पर उतर कर हम उनका विरोध करेंगे और चाहे इसके लिए कुछ भी हो जाए। तो अब ये देखना होगा कि कैसे आखिर संभालेंगे वहाँ की सरकार, क्योंकि एक तरफ जब सिंधिया के गुट के समर्थक जब रोड शो करेंगे, सिंधिया उसमें मौजूद रहेंगे, तो लाजमी है कि भीड़ इकट्ठा होगा। तो आखिर उसके बाद जब कांग्रेस के गुट जब वहाँ पे इकट्ठा होंगे, रोड शो करेंगे, उसका विरोध करेंगे, विरोध, विरोध करने की तैयारी भी कर रहे हैं, जब तक कांग्रेस ने ये भी कहा, तो लाजमी है कि भीड़ बहुत ज़्यादा होगा। तो ऐसे में प्रशासन की जिम्मेदारी बढ़ जाती है और देखना होगा कि आगे होता क्या है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहे SPN9news। नमस्कार।